CTET की जो परीक्षा इस बार हुई है सात जुलाई 2024 को, इस परीक्षा में जो भी अभ्यर्थी सफल हो रहे हैं उन अभ्यर्थियों के लिए गुड न्यूज भी सामने आ गई है। आपको बता दें, जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में सफल हो गए हैं, उत्तर कुंजी आने के बाद से वो सारे अभ्यर्थी जो जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में सफल हुए हैं उनके लिए बड़े पैमाने पर जो भर्तियाँ हैं उसका विज्ञापन आने वाला है, जिसका स्क्रीनशॉट आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा। एक आरटीआई का जवाब देते हुए डी ट्रिपल एस बी की तरफ से जो वैकेंसी आने वाली है, जो वैकेंसी रिक्त है, वैकेंट है, उसकी जानकारी आ गई है, जिसका स्क्रीनशॉट आपके सामने यहाँ पे नजर भी आ रहा होगा। Directorate of education room number 11 B old sector Delhi 54। तो ये आपको नजर आ रहा होगा। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट आपको तीसरे नंबर का पैराग्राफ जो है वहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। जो तीसरे नंबर का पैराग्राफ है, यहाँ पर जो टोटल वैकेंसी है डी ट्रिपल एस बी के द्वारा, डी ओ ई के द्वारा होने वाली है, जो रिक्त है वो है एक हज़ार बयासी पद। लेकिन इससे ज़्यादा पदों पर ये वैकेंसी आपको जल्द देखने को मिलेगी। एक हज़ार बयासी से ज़्यादा पद हैं, क्योंकि यहाँ पर डी ट्रिपल एस बी इस बार जो भर्तियाँ करेगा, ये काफ़ी लंबे समय से ये जो डाटा सामने आया है ये चौबीस छः दो हज़ार चौबीस तक का है। चौबीस छः दो हज़ार चौबीस तक जो वैकेंसियाँ रिक्त हैं वो एक हज़ार बयासी पद हैं जो कि डी ओ ई की तरफ से हैं। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए ये हैं कि जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में किसी कारणवश एक दो अंक से फेल हो गए हैं, ऐसे अभ्यर्थियों के लिए आज लास्ट दिन है, अंतिम दिन है सत्ताईस सात दो हज़ार चौबीस तक। आज रात बारह बजे तक आप आपत्तियां दर्ज करा सकते हैं। उत्तर कुंजी में आपत्तियां दर्ज कराने के बाद इसका रिजल्ट जल्द ही जारी किया जाएगा। अगर आपकी आपत्तियां स्वीकार की जाती हैं बोर्ड के द्वारा तो आपको अंक जो है वो बढ़े हुए नजर आएंगे। लेकिन सबसे ज़्यादा जो सवाल इस वक्त यूट्यूब में घूम रहा है, पूछा जा रहा है कि क्या इस बार कितने अंक बोनस हैं जो मिल सकते हैं, तो आपको बता दें दो तीन अंक बोनस की संभावना सबसे ज़्यादा नजर आती है। लेकिन इस बार दस प्रश्नों से ज़्यादा प्रश्नों पर आपत्तियां की गई हैं, क्योंकि इस बार की जो उत्तर कुंजी जारी की गई है उस उत्तर कुंजी में काफ़ी ज़्यादा जो दिक्कतें हैं वो सामने आ रही हैं। तो आप अगर इस बार की उत्तर कुंजी में आपत्तियां आप लोगों को लगता है कि किस उत्तर कुंजी में आपको आपत्तियां हैं, उस वो आप कमेंट में बता सकते हैं। लेकिन इस बार हमने भी काफ़ी जो ऐसे प्रश्न हैं जिन पे आपत्तियां लगानी चाहिए थी लगा दी गई हैं। लेकिन चार से पांच ऐसे प्रश्न हैं जिनको एनसीईआरटी के द्वारा अप्रूव क्वेश्चन के आंसर के साथ मैच कराने के बाद आपत्तियां लगाई गई हैं, जो कि बताया भी गया है, छात्रों के द्वारा भी लगाया गया है। तो कुछ छात्र ये पूछ रहे थे कि क्या हम अगर आपत्ति लगाते हैं और तो क्या केवल हमारे अंक बढ़ते हैं या फिर सबके बढ़ते हैं। तो आपको बता दें, अगर एक भी आपत्ति लगाई जाती है और उसकी जांच सीटेट यानी सीबीएसई के द्वारा की जाती है, अगर उस आपत्ति को सीबीएसई स्वीकार करता है तो उस अंक का फायदा सभी बच्चों को मिलता है, ना कि एक बच्चे को। तो ऐसे में अगर किसी एक ने भी उस प्रश्न पर आपत्ति लगाई है तो उसका लाभ सभी बच्चों को मिलेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा।
जो अभ्यर्थी डी ट्रिपल एस की तैयारी कर रहे हैं या करने वाले हैं और इस परीक्षा को सफल कर चुके हैं सीटेट की, उन अभ्यर्थियों के लिए तो आगे बहुत अच्छा चांस मौका मिलने वाला है, क्योंकि प्राइमरी में एक बार फिर से डी ट्रिपल एस काफ़ी लंबे समय से भर्ती आने वाली थी जो कि नहीं आ सकी थी। ऐसे में डी ट्रिपल एस की तरफ से जो डाटा आया है उसमें एक हज़ार बयासी पदों पर प्राइमरी के लिए केवल टीचर की जो वैकेंसी है वो सामने आएगी। इससे कम पदों पर वैकेंसी नहीं, इससे ज़्यादा पदों पर ही आने वाली है। इस बात को ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर ये केवल डी ओ ई का डाटा है, जबकि अगर हम बात करें वहाँ के एम सी डी की बात करें तो वहाँ पर जो विभाग है दिल्ली सरकार जो करती है भर्तियाँ, उसमें केवल ये केवल दिल्ली सरकार के द्वारा जो कि हाई कोर्ट की तरफ से डाटा दिया भी गया था, हाई कोर्ट ने सख्त निर्देश भी दिया था भर्ती को जल्द से जल्द पूरी कराने को लेकर, और ये काफ़ी लंबे समय से भर्ती अटकी हुई है। ये काफ़ी पिछले कई वर्ष कह सकते हैं कि ये भर्ती पिछले साल आने वाली थी लेकिन अभी तक नहीं आ सकी है। इस बार जो ये भर्तियां हैं इसकी तैयारी भी हो चुकी है और तैयारी जल्द ही आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि जो यहाँ पर सेक्शन ऑफिसर है जिसके सिग्नेचर आप देख पा रहे होंगे, ये आपको नीचे दिख रहा होगा सेक्शन ऑफिसर के, ये दस सात दो हज़ार चौबीस का सिग्नेचर है जो कि जवाब आया है। और ये जवाब आरटीआई के द्वारा पूछा गया था एक छात्र के द्वारा जिनका नाम है हामिद सैफी, मिस्टर हामिद सैफी के द्वारा ये सवाल पूछा गया था कि डी ट्रिपल एस में कितने वैकेंट जो पद हैं वो रिक्त हैं और इनकी भर्तियाँ में कितने पदों पर भर्तियां हो सकती हैं, तो जो कि ये जवाब आया है वो आपके सामने है। तो ऐसे में जो अभ्यर्थी परीक्षा में असफल हो गए हैं उनको रिजल्ट तक का इंतजार करना चाहिए, जो दो तीन अंक से असफल हुए हैं। लेकिन जो अभ्यर्थी पाँच या दस अंक से या ज़्यादा अंकों से असफल हैं किसी कारणवश, उनको अगले सीटेट की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि अगले सीटेट का जो नोटिफिकेशन है वो भी आपके सामने जल्द आएगा। तो ऐसे में कोई सवाल आपके मन में फिर भी रह जाता है तो कमेंट में पूछ सकते हैं, और वीडियो को अगर लाइक शेयर नहीं किया तो कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि जल्द ही क्लासें जो हैं चीज़ें वो आपको फ्री में यहाँ पे सीटेट की मिलने वाली हैं। तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूला करिए। तो जो आप आज जिनको भी आपत्तियां लगानी है, उनको लगता है कि हमें आपत्तियां दर्ज करनी चाहिए, जिनको लगता है कि एक हज़ार रुपये हम दे सकते हैं तो वो आपत्तियां लगा सकते हैं, क्योंकि प्रति प्रश्न एक हज़ार रुपये का शुल्क यहाँ पर रखा गया है। और एक हज़ार का जो शुल्क आपसे लिया जाएगा वो वापस तब होगा जब स्वीकार किया जाएगा सीबीएसई के द्वारा। उस प्रश्न, अगर आपने चैलेंज किया कोई प्रश्न और उस प्रश्न को सीबीएसई स्वीकार कर लेता है, तब आपके जो पैसे हैं वो रिफंड होंगे, नहीं तो पैसे आपके रिफंड नहीं किया जाएगा, जो कि यहाँ पे सामने उन्होंने नोट्स के माध्यम से कहें, पब्लिक नोटिस के माध्यम से कहें, जो कि बता दिया है पहले से ही। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में यहीं तक था। कोई जानकारी आपको चाहिए, कोई सवाल मन में है, कोई चीज़ें छूट रही हो इस वीडियो में, तो कमेंट में पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में यहीं तक, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।